Om Sai Ram welcome to Sai Samarpan channel. और आज सभी को मेरी तरफ़ से बहुत बहुत बधाई हो आपको नए साल की। बाबा सबके घर में खुशियाँ लेकर आए, बाबा सबके घर में बहुत बहुत प्यार लेकर आए, आपके घर में सब मंगल कार्य हो और बाबा आपको सही गलत का रास्ता दिखाएँ, आपके घर से नकारात्मकता दूर हो जाए, नेगेटिव चीज़ें दूर हो जाए और आपके घर पर पॉजिटिव चीज़ें आए, आपके घर में प्रॉस्पेरिटी आए, खुशियाँ आए, बहुत सारा प्यार आए बाबा का। बाबा सबकी ज़िंदगी में खुशियाँ लेकर आए और बाबा सबको प्यार दें और बाबा आपको इतनी लीलाएँ दिखाएँ। मैं कहूँगी कि इस साल में आप सबके साथ में बहुत सारी लीलाएँ होनी चाहिए, जिससे कि बाबा सब कुछ ठीक कर दे, आपकी फैमिली में, आपकी लाइफ में सब कुछ ठीक हो जाए, जो बिगड़ रहा है वो संवर जाएगा। आप बिल्कुल चिंता मत करो और बाबा इस साल आपके जीवन में बहुत सारा प्यार लेकर आएँगे, बहुत सारी खुशियाँ लेकर आएँगे और बहुत सारा कुछ आपको अनुभव भी मिलेगा। आप चिंता मत करना। और जितने भी टूटे हुए बच्चे हैं ना, जो बाबा से बिछड़ गए हैं, उन बच्चों को जोड़ना, आज से प्रण लेना कि जो बच्चे बाबा के टूटे हुए हैं ना, उन सबको बाबा से जोड़ना, ये बाबा का संदेश है कि जो उनके बच्चे टूटे हुए हैं उनको आप जोड़िए, ठीक है। और एक बात और कहनी थी कि लाइफ में ना कुछ भी परमानेंट नहीं है, ठीक है, कुछ भी परमानेंट नहीं है। जो आज आपके साथ में हो रहा है ना, कल वो आपके साथ नहीं होगा, क्योंकि हर एक चीज़ लाइफ में बनाई हुई है। जैसा कि कृष्ण जी ने कहा था, ये वक्त गुजर जाएगा, तो वक्त कभी भी ठहरता नहीं है, वक्त गुजर जाता है। तो आज अगर आपका बुरा वक्त है ना, तो कल अच्छा दिन भी आएँगे। आज अंधेरा है तो कल सवेरा भी होगा। इस बात पर हमेशा कायम रखना। और खुशियाँ तो आएँगी आएँगी, ज़रूर आएँगी, कभी ऐसा हो ही नहीं सकता कि खुशियाँ ना आए। विश्वास रखना बाबा के ऊपर, सबूरी रखना। बाबा सबकी सुनते हैं, बाबा पर श्रद्धा और सबूरी बनाए रखिए, क्योंकि श्रद्धा तो बहुत ज़रूरी है। अगर श्रद्धा नहीं होगी तो विश्वास भी नहीं होगा, तो श्रद्धा और विश्वास दोनों साथ में ही होते हैं, तो दोनों का होना बहुत ज़रूरी है। और बाबा पर अडिग रहिए, हर कई जगह पर ना भटकिए, किसी भी ढोंग में, किसी तांत्रिक विद्या में, किसी काले जादू में मत पड़िए। अगर ऐसा कुछ है तो सीधा बाबा के चरणों में जाइए, बाबा से कहिए, बाबा ठीक करेंगे। और बाबा से अरदास लगाइए, बाबा से अर्जी लगाइए, वही सब कुछ ठीक करेंगे। किसी के भी बातों में मत आइए कि ऐसा कर लो वैसा कर लो, किसी की बातों में आपने नहीं आना, सावधान रहना है। और यकीन मानिए बाबा आपका हाथ पकड़ लेंगे, और जिसका बाबा हाथ पकड़ लेते हैं ना एक बार, उसका हाथ कभी नहीं छोड़ते, कभी नहीं छोड़ते हैं। और चाहे देर हो सवेर हो, आपको मिलेगा, ज़रूर मिलेगा, ज़रूर ज़रूर मिलेगा। और कुछ और मैं भक्तों से कहना चाहती हूँ कि अपनी हेल्थ पर ध्यान दीजिए। अगर आपकी हेल्थ है तो आप हैं, आपका परिवार है, आपसे ही आपका परिवार जुड़ा हुआ है। अगर आप हो तो आपका परिवार है। तो सबसे पहले आपको अपने आप को प्रायोरिटी देनी है, अपने आप को हमेशा सर्वोत्तम रखना है, सर्वोपरि रखना है और सारे काम आपने खुद से संभालने हैं, ज़िम्मेदारी लेनी है तो अपने स्वास्थ्य पर भी ध्यान देना होगा आपने, ठीक है। और आपको स्वास्थ्य पर ध्यान देना है और ज़्यादा खर्चे नहीं करने, बेफिजूल खर्चे नहीं करने हैं, ये बात ध्यान रखिए, क्योंकि हम बेफिजूल खर्चे बहुत ज़्यादा कर देते हैं जो हमें नहीं करने चाहिए। तो जितना हो सके पैसों को बचा कर रखिए और हो सके तो ज़रूरतमंद बच्चों की सहायता करें, क्योंकि बाबा को बहुत पसंद है जब हम किसी ज़रूरतमंद की सहायता करते हैं ना, तो बाबा बहुत खुश होते हैं। और अगर आप किसी को भोजन कराते हैं ना, अगर आपके दरवाजे पे कोई आ जाता है, अगर उन्हें आप खाना खिलाएँगे, उनका पेट भरेंगे ना, तो बाबा को बहुत बहुत खुशी होती है। तो ये काम आप ज़रूर करें और नियम बनाएँ साइंस और चरित्र पढ़ने का। अपने ज़िंदगी में हर रोज़ एक ऐसा वक्त निकालें जब आप साइंस और चरित्र का एक अध्याय पढ़ सकें। एक अध्याय नहीं तो कम से कम एक ही पेज जो होता है वो आप पढ़ें, वो बहुत ज़रूरी है। उसे अपने जीवन में उतारें और पकड़ कर रहे साइंस और चरित्र को। किसी की बातों में ना आए, किसी के ढोंग में ना पड़े। मैं बार बार आपको यही बोल रही हूँ, ढोंग में ना बहुत सारे लोग पड़ जाते हैं और इधर उधर पैसा बहुत फिजूल खर्च कर देते हैं और होता जाता कुछ भी नहीं है। घर वालों से छुपते छुपाते जाते हैं। तो ये सब मत करना, ये सब मेरे सामने बातें आती हैं तो मैं हमेशा यही कहती हूँ कि अंधविश्वास से बाहर निकलो, ईश्वर पर ध्यान लगाओ, सब कुछ वही देने वाले हैं, सब कुछ वही करने वाले हैं। जो भी आपको चाहिए, घर, मकान, बच्चा, संतान या जो भी नौकरी, जो भी चाहिए ना आपको, वो सब वही देंगे, वही करने वाले हैं, वही करता धरता है, वही इस धरती के विधाता हैं, वही सबको देने वाले हैं। उनके पास जाओ ना जो सबको देने वाले हैं। इंसानों के पास में कहाँ घूमते हो आप? हाँ, कोई जो बाबा बनकर बैठ गया है तो क्या वो बाबा ईश्वर है? वो ईश्वर की पदवी कभी नहीं ले सकता, कभी नहीं ले सकता। तो ईश्वर से मांगिए, ईश्वर आपको देने के लिए बैठे हैं, तो ईश्वर के पास जाइए, उनसे मांगिए। और जो गलतियां आपने पिछले साल करी है ना, वो इस साल दोहराइए मत, बल्कि अपने लाइफ में, अपनी दिनचर्या में बहुत सारी चीज़ों को आपने ऐड करना है, अच्छी अच्छी आदतों को ऐड करना है। एक आपने मंदिर जाना शुरू करना है, दूसरा आपने साइंस और चरित्र पढ़नी शुरू करनी है। ये दो चीज़ें तो आपने करनी करनी है। अपनी लाइफ का नियम बना लीजिए, धीरे धीरे कर कर देखना आपकी लाइफ में से सब कुछ ठीक हो जाएगा, पॉजिटिविटी आपके आसपास हो जाएगी। बाबा से शक्ति लीजिए, बाबा आपको शक्ति प्रदान करेंगे। अगर आप दुख में भी हो ना, तब भी बाबा से शक्ति मांगिए, बाबा से कहिए कि बाबा मुझे शक्ति दीजिए, फिर देखना बाबा आपको इतनी शक्ति देंगे कि उन प्रॉब्लम से आप ऐसे निकल जाओगे ना जैसे कुछ हुआ ही नहीं। आप बाबा पर भरोसा करो, विश्वास रखो, शिरडी दरबार में जाओ, वहाँ से मांगो, वहाँ से आपको ज़रूर ज़रूर मिलेगा।
डेफिनेटली मिलेगा। और अपने दिल से ना लोगों के लिए नफ़रत जो आपने रखी हुई है अपने अंदर, उन सबको निकाल करना अपने बोझ को हल्का कर लो। सिर्फ़ दूसरों के लिए नहीं, अपने लिए। क्योंकि हमारे अंदर जब कोई चीज़ें नफ़रत वाली होती है ना तो हमारे अंदर बोझ होता है। उस बोझ को लेकर, उस बोझ को ढोकर हम कब तक जिएँगे, है ना? तो उन सबको खाली कर लो, उन सबको माफ़ कर कर आगे बढ़ जाओ। लेकिन जो लोग आपको लगता है कि उनके साथ आप नहीं रह सकते हो, नहीं निभा सकते तो उन्हें अपनी ज़िंदगी से हटा दो और अपनी मधुर वाणी रखो। सबसे अच्छा व्यवहार करो। बाबा ने यही कहा है कि आपको, बाबा के बच्चों को सबको अच्छा व्यवहार करना है। चाहे कोई कैसा भी हो, आपको अपनी तरफ़ से हमेशा अच्छा बोलना है, अच्छी वाणी में बोलना है और सबकी मदद करनी है। अगर कोई बेसहारा है, बुज़ुर्ग है तो उसकी मदद ज़रूर करें। जो भी कोई असहाय है, उसका सहायक बने, ठीक है? तो आपने ये सब चीज़ें अपनी लाइफ में जोड़नी है और अगर आप ना किसी ऐसे इंसान के लिए सहारा बनोगे ना, जिसकी ज़िंदगी में अंधेरा है तो बाबा को बहुत खुशी होगी। किसी की ज़िंदगी की रोशनी बनिए और देखिए सबके अलग अलग तरीके हैं पाठ पूजा करने के। ज़रूरी नहीं कि आप जैसे पाठ पूजा करते हो, वैसे सामने वाला भी करे, या वो गलत है या आप सही हो या आप सही हो, वो गलत है। ऐसा कुछ भी नहीं है। सबके अपने अपने तरीके हैं, बाबा को हर एक चीज़ स्वीकार है। सबके अपने अपने भाव हैं और बाबा सबकी पूजा को स्वीकार करते हैं, ऐसा नहीं है। और बाबा ने कहा हुआ है कि उनके भक्त और उनके बीच में ना आए तो बेहतर है। तो हम किसी के बीच में ना ही बोले तो बेहतर है। सबको अपनी अपनी पूजा करने दे, अपने हिसाब से करने दे, जिसे जैसा समझ में आता है वो वैसा करे। और किसी वहम में पड़ने की ज़रूरत नहीं, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं। जो पूछना है, जो कहना है, सीधा बाबा से कहिए, बाबा से पूछिए, वो आपको जवाब देंगे। ना मैं, ना कोई और, कोई नहीं होता, किसी का कोई हक नहीं कि हम आपको कुछ सही बता सके, सही गाइड कर सकें। बाबा बैठे हैं, उनसे जाकर पूछिए, वही आपको सही गाइडेंस देंगे। और कोई इसके अलावा आपको गाइडेंस नहीं दे सकता, कोई नहीं दे सकता, क्योंकि कोई समझदार इतना है ही नहीं। ईश्वर से बड़ा कोई समझदार है क्या इस दुनिया में? उनसे बड़ा कोई है क्या? नहीं ना। तो चलिए once again happy new year to all my Sai Samarpan family. आपको बहुत बाबा प्यार दे, बहुत बाबा आपको तरक्की दे, उन्नति दे। तो चलिए इसके साथ मैं लूँगी समाप्ति। बस इतनी सी ही बात मुझे आपसे करनी थी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जुड़े रहिए बाबा के साथ। तो चलिए ओम साई राम, जय साई राम।